Maharishi Dayanand Saraswati के बारे में डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में। ये इमेज में देख सकते हो आप, ये हैं दयानंद सरस्वती जी। अभी रिसेंटली न्यूज में इसलिए हैं क्योंकि 26 फरवरी को इनकी बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई, जयंती, जन्मदिन सेलिब्रेट किया गया। हर साल 26 फरवरी को इनका जन्मदिन नहीं आता है क्योंकि ट्रेडिशनल हिंदू कैलेंडर के हिसाब से दयानंद सरस्वती जी का जन्मदिन फागुन महीने में, फागुन महीने का जो कृष्ण पक्ष होता है, देखो जो हिंदू कैलेंडर है उसके हिसाब से एक महीने में दो पक्ष होते हैं, पंद्रह पंद्रह दिन के, एक शुक्ल पक्ष और एक कृष्ण पक्ष। जो कृष्ण पक्ष होता है उसकी दसवीं जो तिथि आती है, दसवीं तारीख, उसको मनाया जाता है दयानंद सरस्वती जी का जन्मदिन। तो इस साल, इस साल 26 फरवरी को यह दसवीं तिथि पड़ी थी फागुन महीने की कृष्ण पक्ष में। इनके बारे में पढ़ते हैं कौन थे ये और क्या-क्या कंट्रीब्यूशन थे इनके, योगदान क्या थे हमारे भारत में। स्वामी दयानंद सरस्वती जी का हिंदू कैलेंडर के हिसाब से तो दसवीं तिथि को मनाया जाता है जन्मदिन, लेकिन अगर इंग्लिश कैलेंडर के हिसाब से देखें तो 1824 में ट्वेल्थ फरवरी को इनका जन्मदिन होता है, यानी कि जन्म होता है इनका। गुजरात के टंकारा जगह में इनका जन्म होता है, ब्राह्मण फैमिली में। इनके माता-पिता लालजी तिवारी और यशोदाबाई जी थे। ये ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण थे, कट्टर ब्राह्मण थे ये। इनका जो पहला नाम था दयानंद सरस्वती जी का, जन्म का नाम, जब इनका जन्म हुआ था तो इनका नाम मूल शंकर तिवारी था, क्योंकि इनका जन्म मूल नक्षत्र के दौरान हुआ था, इसलिए इनका नाम रखा, नाम रखा था मूल शंकर तिवारी। इन्होंने 15 साल तक एस्केटिक की तरह भ्रमण किया, घूमे इधर उधर सच की तलाश में, सर्च ऑफ ट्रुथ के लिए 15 ईयर तक, 1845 से लेके 1860 तक ये संन्यासी की तरह, एस्केटिक मतलब संन्यासी की तरह घूमे इधर उधर। दयानंद जी के जो व्यूज हैं पहली बार जो प्रकाशित हुए थे, पब्लिश हुए थे, इनकी फेमस बुक है एक, इसका नाम आपको याद होना चाहिए, सत्यार्थ प्रकाश नाम की बुक है। इसमें पहली बार इनके व्यूज, विचार क्या हैं, इसमें प्रकाशित हुए थे, पब्लिश हुए थे। सोसाइटी के लिए, हमारे समाज के लिए क्या-क्या इनके योगदान रहे, कंट्रीब्यूशन रहे। ये इंडियन फिलोसफर थे, सोशल लीडर थे और आर्य समाज के संस्थापक थे, फाउंडर थे। आर्य समाज की इन्होंने स्थापना की थी। आर्य समाज एक रिफॉर्म मूवमेंट था, रिफॉर्म मूवमेंट यानी कि संशोधन वाला आंदोलन, समाज में सुधार करने के लिए, वैदिक धर्म में ये सुधार करना चाहते थे। इन्होंने पहले, पहली बार स्वराज का जो नारा दिया था, ये पहले आदमी थे दयानंद सरस्वती जी जिन्होंने कहा था इंडिया फॉर इंडियन 1876 में, और पहली बार स्वराज का जो नारा दिया था इन्होंने ही दिया था।
ये सेल्फ टॉट मैन की तरह समझे जाते हैं, मतलब खुद को टीच करने वाले ये खुद ही थे और ग्रेट लीडर थे इंडिया के। फर्स्ट आर्य समाज की जो यूनिट स्थापित हुई थी, एस्टेब्लिश की गई थी, वो मुंबई में की गई थी। पहले मुंबई का नाम बॉम्बे था। 1875 में स्थापना की थी फर्स्ट आर्य समाज यूनिट की। यानी कि अगर पूछा जाए आर्य समाज की फाउंडिंग कब की गई थी तो 1875 में पहली बार मुंबई में। लेकिन बाद में इसका हेडक्वार्टर मुख्यालय चेंज कर दिया था, बाद में लाहौर शिफ्ट कर दिया था, लाहौर। जो इनका विजन था इंडिया का, ये ऐसा भारत देखना चाहते थे जो क्लासलेस हो, जिसमें कोई भी क्लास ना हो, कास्टलेस सोसाइटी हो, कोई भी जाति ना हो, ऐसा समाज होना चाहिए इंडिया का। यूनाइटेड इंडिया होना चाहिए, एक भारत होना चाहिए, चाहे रिलीजियसली हो, चाहे सोशली हो, चाहे नेशनली हो। धार्मिक, सामाजिक और राष्ट्रीयता के रूप में एक इंडिया होना चाहिए और वो India free from foreign rule हो, विदेशी ताकतों से, विदेशी साम्राज्य से वो फ्री हो, आजाद हो, ऐसा भारत हो, विद आर्यन रिलीजन हो, यानी कि एक ही धर्म, कॉमन रिलीजन होना चाहिए सभी के लिए, वो हो आर्य धर्म, आर्य रिलीजन, आर्यन रिलीजन। इन्होंने वेदा से इंस्पिरेशन लेके, जो वेद है, चार वेद हैं, उनसे प्रेरणा लेके इन्होंने एक ऐसे समाज की कल्पना की थी जो हिंदुइज्म के ट्रू ओरिजिनल सीड पे बेस्ड हो, यानी कि जैसे हिंदुइज्म स्टार्टिंग में था ऐसा समाज हो जिसमें कोई बुराइयाँ ना हो, कुरीतियाँ ना हो। इन्होंने नारा दिया था slogan go back to Vedas, ये गो बीच में लगा लेना यहाँ पे, गो बैक टू वेदाज का नारा दिया था कि वेदों की तरफ वापस जाओ। वैदिक नोशन को ही इन्होंने सपोर्ट किया था। जो चतुर्वर्ण सिस्टम है वैदिक सिस्टम में, चतुर्वर्ण का मतलब है फोर वर्ण सिस्टम, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, जो समाज हमारा बटा हुआ था चार वर्णों में, इसको प्रमोट किया, लेकिन अलग तरीके से। इन्होंने कहा कि देखो जैसे ऋग्वैदिक काल में था कि कोई भी बंदा कास्ट उसकी डिफाइन ना हो जन्म से, not born in any caste, किसी कास्ट को उसकी डिफाइन ना किया जाए जन्म से, बल्कि उसके ऑक्यूपेशन के अकॉर्डिंग, जो भी वो काम करे उस काम के अकॉर्डिंग उसके वर्ण बांटे जाएँ कि वो जैसा काम कर रहा है उस काम के हिसाब से उसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य या शूद्र समझा जाए। इनके एजुकेशन सिस्टम में क्या-क्या कंट्रीब्यूशन रहे, क्या-क्या योगदान रहे, इन्होंने हमारे इंडिया के एजुकेशन सिस्टम का कंप्लीट छानबीन किया, ओवरहॉल किया। ये मॉडर्न इंडिया के एक विजनरी समझे जाते हैं। 1886 में डीएवी स्कूल पहली बार बने जो स्वामी दयानंद सरस्वती जी चाहते थे। डीएवी स्कूल देखो अभी भी बने हुए होते हैं हमारे इंडिया में। दयानंद एंग्लो वैदिक इसकी फुल फॉर्म है। ये दयानंद सरस्वती जी के विचारों पे ही चलते हैं ये कॉलेज या स्कूल्स। फर्स्ट जो डीएवी स्कूल बना था वो लाहौर में एस्टेब्लिश हुआ था। महात्मा हंसराज जी ने इसको स्थापना की थी इसकी, और यही इसके पहले हेडमास्टर थे। अब थोड़ा आर्य समाज के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। 1875 में स्थापना की दयानंद सरस्वती जी ने आर्य समाज की। इन्होंने इसका टारगेट आर्य समाज का ये रखा था कि जो पहले हिंदू स्क्रिप्चर हैं उनको दोबारा से लाया जाए समाज में, और वेदों को री एस्टेब्लिश करने का टारगेट था। इन्होंने जो भी वेदों के बाद जो क्रिएशन थी, जो भी मान लो कोई बुक है, उनको डीजेनरेट किया, उनका डिसरेस्पेक्ट किया और रिजेक्ट किया, सबको सबको रिजेक्ट कर दिया। सिर्फ ये चाहते थे जो वैदिक ओरिजिनल टीचिंग है उसी को पढ़ाया जाए, उसी को लाया जाए, उसको ये दोबारा से इंटरप्रेट करना चाहते थे अपने तरीके से। 1920s के दौरान और अर्ली 1930s thirties के दौरान बहुत सारे टेंशन क्रिएट हो गए इनकी विचारधारा से, क्योंकि बहुत सारे मुस्लिम धर्म के लोग थे वो नाराज हो गए, क्योंकि म्यूजिक बिफोर मॉस्क यानी कि मस्जिद के सामने, मॉस्क के सामने म्यूजिक बजाया जाता था, जो काउ प्रोटेक्शन मूवमेंट था उनके द्वारा। देखो काउ प्रोटेक्शन मूवमेंट था जिसको गाय को बचाने के लिए, संरक्षित करने के लिए आंदोलन चला रहे थे कुछ लोग, तो ये मस्जिद के सामने म्यूजिक चलाते थे, म्यूजिक गाते थे, तो इसका मुस्लिम लोगों ने विरोध किया। और आर्य समाज का एफर्ट ये था, प्रयास ये थे आर्य समाज के शुद्धिकरण का। शुद्धि मूवमेंट भी चलाया इन्होंने आर्य समाज में। शुद्धि मूवमेंट ये था जो कन्वर्ट हो गए इस्लाम धर्म में कुछ हिंदू पीपल, उन्हें दोबारा से रिकन्वर्ट करना है हिंदू में, तो जो रिसेंटली इस्लाम में कन्वर्ट हुए, तो ये ब्रिंग बैक करना चाहते थे हिंदू में जो इस्लाम धर्म में कन्वर्ट हो गए, यानी कि शुद्धि मूवमेंट चलाया था, कन्वर्जन मूवमेंट था ये, तो इसका भी विरोध किया मुस्लिम धर्म ने। जो आर्य समाज है ये मेनली वेस्टर्न इंडिया और नदर्न इंडिया में बहुत ही ज़्यादा प्रचलित था, बहुत ज़्यादा प्रचलित था। ये आर्य समाज ने कुछ ऐसी प्रथा और बुराइयां थी हमारे समाज में जिनका विरोध किया, अपोज किया, जैसे मूर्ति पूजा, वर्शिप ऑफ मूर्ति, इमेजेस की जो पूजा की जाती है उसका ये विरोध करते हैं आर्य समाजिस्ट। एनिमल सेक्रीफाइस, जो बलि चढ़ाई जाती है पशुओं की पूजा के तौर पे, उसका विरोध किया आर्य समाज ने। और देखो आर्य समाज अभी भी लोग हैं आर्य समाजिस्ट जो फॉलो करते हैं। श्रद्धा को इन्होंने अपोज किया। श्रद्धा है जो एंसेस्टर की, पूर्वजों की जो रीति रिवाज निभाते हैं ना, पूजा पाठ करते हैं, उनका इन्होंने विरोध किया। और ये ऐसा समाज चाहते थे कि देखो कास्ट बर्थ के आधार पे बेस्ड ना हो, बल्कि मेरिट के आधार पे, जो जैसा काम करे उसकी कास्ट उसी तरह से डिफाइन होनी चाहिए।
अनटचेबिलिटी, छुआछूत का इन्होंने विरोध किया। चाइल्ड मैरिज का, जो शादी करा दी जाती है बच्चों की, उसका विरोध किया। पिलग्रिमेज, जो तीर्थ यात्री तीर्थ स्थान पे जाते हैं, इसका विरोध किया इन्होंने। प्रिस्टली क्राफ्ट, पुजारियों का विरोध किया। टेम्पल ऑफरिंग, जो मंदिरों में ऑफरिंग की जाती है, चढ़ाए जाते हैं फूल वगैरह ये भगवान के ऊपर, इनका इन्होंने विरोध किया था। इन्होंने अपहोल्ड किया था, यानी कि सपोर्ट किया था। अपहोल्ड मतलब सपोर्ट करना, समर्थन करना। वेदों का समर्थन किया था इन्होंने। और डॉक्ट्रिन ऑफ कर्मा का, कर्म के जो सिद्धांत है उनका ये सपोर्ट करते थे कि कर्म के आधार पे ही लोगों को देखा जाए। और संसार, प्रोसेस ऑफ डेथ और रीबर्थ, इसमें ये बिलीव करते थे। सैंक्टिटी ऑफ काउ, काउ की ये पवित्रता को प्रमोट करते थे और संस्कार को इंपॉर्टेंस देते थे। इंडिविजुअल सैक्रामेंट, इंडिविजुअल के जो संस्कार है उसको ये इंपॉर्टेंस देते थे, यानी कि सोशल रिफॉर्म करना चाहते थे ये वैदिक रिचुअल्स या वैदिक टीचिंग्स के हिसाब से। इन्होंने फीमेल एजुकेशन को प्रमोट किया था, इंटरकास्ट मैरिजेज को भी प्रमोट किया था इन्होंने। एक जो मैरिज होती है एक कास्ट से दूसरे कास्ट के बीच में, उसका समर्थन किया था। और बहुत सारे मिशन चलाए इन्होंने, ऑर्फनेज बनवाए, अनाथालय इन्होंने बनवाए, विडोज के लिए होम्स बनवाए, जो विधवा हो जाती है महिला उनके लिए इन्होंने शेल्टर हाउस बनवाए, नए स्कूल्स और कॉलेजेस वगैरह खुलवाए इन्होंने, स्कूल्स और कॉलेजेस। फैमिन रिलीफ इन्होंने कराए, जब कहीं पे मान लो भुखमरी हो रही है, कहीं पे अकाल पड़ रहा है, तो वहाँ पे ये कार्य करते थे। और मेडिकल वर्क भी बहुत सारे इन्होंने करवाए थे। यही था इनके बारे में बस।